तो फिर से लेकर आ गए हैं हम एक नए वीडियो जिसमें सिखाएंगे photo editing, cb photo editing कैसे करते हैं, बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए मैं नॉर्मल पिक को शेयर कर लेता हूं। सबसे पहले Lightroom ऐप में मैं नॉर्मल पिक्स को शेयर कर लेते हैं। Lightroom ऐप में यहाँ से शेयर कर लेता हूँ Lightroom ऐप में। तो यहाँ से मेरा फ़ोटो Lightroom ऐप में आ चुका है। तो चलिए इस फ़ोटो को सबसे पहले यहाँ से लाइट वाले ऑप्शन पर आएंगे और एक्सपोजर कर बढ़ाकर हाइट लाइट को यहाँ से कम कर लेते हैं। फिर से शैडो को बढ़ा लेते हैं और बैलेंस को यहाँ से कम कर लेंगे, फिर वाइट को भी कम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से कलर वाले ऑप्शन पर आएंगे, मिक्स टूल पर आएंगे। मिक्स टूल पर आने के बाद यहाँ से ग्रीन वाले ऑप्शन पर आकर इसके ह्यू को बढ़ा लेते हैं और ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे और आ जाएंगे ऑरेंज वाले कलर पर। यहाँ से आकर सेचुरेशन को कम कर लेंगे और ल्यूमिनेंस को यहाँ से बढ़ा लेंगे, ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे। फिर से आ जाएंगे रेड वाले कलर पर, फिर से यहाँ से ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे और ल्यूमिनेंस को पूरा फुल कर लेंगे। उसके बाद डाउन कर लेंगे। फिर से डाउन करने के बाद यहाँ से आ जाएंगे इफेक्ट वाले ऑप्शन पर, वेजिटेशन को यहाँ से कम कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ से डाउन करके अपने फ़ोटो को शेयर कर लेंगे Autodesk एप्लीकेशन में। यहाँ से Autodesk एप्लीकेशन में हम आ चुके हैं। यहाँ से Autodesk एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ से हम अपने ब्रश को चूज करेंगे। ब्रश को चूज करेंगे, यहाँ से इस ब्रश को चूज कर लेंगे और साइज इसका फॉलो है जो 8 रखेंगे और नीचे वाले साइज को 12 रखेंगे। उसके बाद face smooth करेंगे। तो यहाँ से face smooth हम कर रहे हैं, तो यहाँ से face smooth कर रहे हैं। उसके बाद face smooth करने के बाद फिर आगे वीडियो में देखेंगे। स्मूथ हो चुका है। तो इस फोटो को हम क्या करेंगे, अब सेव कर लेते हैं। इस फोटो को हम सेव कर लेते हैं।
इस फ़ोटो को यहाँ से सेव कर लेंगे और सेव करने के बाद फिर से आ जाएंगे गैलरी में। अब गैलरी में आने के बाद हम फ़ोटो को सेव किए हैं, इस फ़ोटो को शेयर कर लेते हैं। इस फ़ोटो को शेयर कर लेते हैं फ़ोटो रोम एप्लीकेशन में। यहाँ से इस फ़ोटो को यहाँ से हम शेयर कर लेते हैं। इसमें डाटा ऑन करना पड़ता है। तो यहाँ फ़ोटो रोम में आने के बाद इस फ़ोटो को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद थोड़ी देर वेट करने के बाद ऐसा इन पर इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से वाइट वाला या ब्लैक वाला किसी पर हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करने के बाद यहाँ पर लिखा होगा बैकग्राउंड। बैकग्राउंड पर यहाँ से हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ से फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना जो बैकग्राउंड है उस बैकग्राउंड को अपने से लगा लेंगे। तो मेरा बैकग्राउंड है ये, तो इस बैकग्राउंड को जैसे क्लिक किया मेरे पीछे ये बैकग्राउंड लग गया है। अब यहाँ से इस बैकग्राउंड को ऐड कर लेते हैं। यहाँ से इस बैकग्राउंड को हम ऐड कर ले रहे हैं। तो ऐड करने के बाद यहाँ से फाइनली मेरा photo edit हो चुका है। तो यहाँ से शेयर वाले ऑप्शन पर आकर और यहाँ से क्लिक करके इस फ़ोटो को यहाँ से सेव टू गैलरी में कर लेंगे।